नॉन वेजीटेरियन बहु।
अरे बहू, ये मछली घर क्यों ले आई घर में?
अरे माँ जी, इसे एक्वेरियम कहते हैं और ये इसलिए लाई हूँ ताकि मछलियों को उनका घर मिले।
अरे उनका घर तो तालाब, नदी या समंदर में होता है।
माँ जी, मुझे मछलियों से बहुत प्यार है।
अरे ठीक है बेटा, वैसे आज शाम को खाने में क्या बनेगा?
फिश करी।
हैं? मछलियां बनेंगी?
हाँ माँ, मुझे ना फिश करी खाने से बहुत प्यार है। बहू को नॉनवेज खाने का बहुत शौक था। सास थोड़ी मॉडर्न थी तो उन्होंने बहू को कभी इसके लिए टोका नहीं, जबकि उनके घर में कभी कोई मांसाहारी नहीं रहा। वाह माँ जी, क्या फिश करी बनाई है मैंने। आप भी क्या ये घास फूस खाती रहती हैं। जिसने जीवन में नॉनवेज नहीं खाया, समझो उसका जीवन अधूरा रह गया।
अरे नहीं बेटा, ना मुझे नॉन वेज पसंद है, ना मैं किसी की हत्या करके उसे खा सकती हूँ।
अरे माँ जी, मैंने थोड़ी ना हत्या की है, हत्या तो मछली पकड़ने वाले ने की है, मैं तो बस खा रही हूँ। सास चुपचाप अपने खाने में लग जाती है और बहू की कही इस बात को भूलने की कोशिश करती है। एक दिन बहू के कुछ दोस्त घर आते हैं। माँ जी, सब तैयारी कर ली है ना?
हाँ बेटा, मैंने काम वाली को भी बता दिया था, तो उसने भी बढ़िया पनीर बनाने का सोचा है। तेरे दोस्त तो खुश हो जाएंगे।
अरे नहीं नहीं माँ जी, खाना तो मैं ही बनाऊंगी।
अरे पर बेटा, तुझे भी पता है तू पनीर नहीं बना सकती।
वही तो, मैं मटन बनाऊंगी।
मतलब बकरा?
हाँ माँ जी, <laughs> मुझे ना I love mutton.
लेकिन उस दिन तो कह रही थी कि बकरे की बलि बंद होनी चाहिए, तूने फेसबुक पर भी डाला था।
माँ जी, फेसबुक और असल जिंदगी में अंतर होता है, और मैं बलि थोड़ी ना दे रही हूँ, मैं तो बस बना के खा रही हूँ।
अरे पर बेटा।
उफ़ माँ जी, बहुत काम पड़े हैं, बात तो हम फिर बाद में भी कर सकते हैं। सास घर के दूसरे कामों में लग जाती है। शाम को बहू के दोस्तों का अच्छे से स्वागत होता है और बहू खाने के वक्त उन्हें मटन परोसती है। वाह यार रुचिता, तेरे हाथ में तो जादू है। <laughs> थैंक यू. लेकिन सच कहूँ, थैंक यू तो उस बकरे को बोलो जिसने तुम्हारे पेट के लिए अपनी गर्दन कटवा ली। <laughs> बहू की बात सुन के सास के अलावा सब हंसते हैं। अरे आंटी, आप मटन नहीं लेंगी? अरे सासू माँ को बकरा पसंद नहीं है।
अरे मुझे तो बहुत पसंद है बेटा, और इसीलिए तो नहीं खा रही।
हम्म, बात सही है, पर शेर लोग मांस खाते हैं, घास नहीं। अरे बाबा, क्या बात बोली है तुमने मेरी शेरनी। सब हंसने लगते हैं। माँ जी प्लेट में अपना सर झुकाए खाना खाती रहती है। बेटे को अच्छा नहीं लगता कि उसकी माँ की बात का ऐसा मजाक बनाया जाए, लेकिन वो पत्नी के दोस्तों के सामने कुछ बोल के माहौल बिगाड़ना नहीं चाहता। कुछ दिन बाद बहू फिर नॉनवेज बनाती है।
अरे बेटा, आज पूर्णिमा का दिन है, आज हमारे यहाँ ये सब नहीं बनता, बाकी दिन तुम भले ही खा लो।
माँ जी, ये मेरी चॉइस है।
अरे बेटा, पर घर मेरा भी है, हम साथ हैं तो एक दूसरे की चीजों का और संस्कारों का ध्यान रख के घर चलाना पड़ेगा ना।
माँ जी, चिकन बना है, I love chicken, मैं तो खाऊंगी ही, ऐसे नहीं छोड़ सकती।
ठीक है बेटा, खा ले, वैसे भी अब ये घर ज्यादा तुम्हारा ही है, जैसे तुम इसे रखो तुम्हारी मर्जी।
माँ जी, मुझे नॉनवेज खाने से प्यार है, आपको हमेशा उस पर कोई दिक्कत क्यों रहती है?
बहू, मैं गांव में रहती थी, वहां बकरों की बलि देते थे। मेरी आत्मा कांप जाती थी उन्हें मिनमिनाते हुए सुन के। मेरे घर भी बकरी होती थी। एक दिन बकरी ने एक मेमना दिया, बहुत प्यारा था वो। मैं दिन भर उसके साथ खेलती, पर एक दिन बाबा ने उसे बाजार में बेच दिया। जब मैं उसे ढूंढते हुए बाजार गई तो वो कसाई उसे काटने वाले थे। मैं कुछ नहीं कर पाई। तब से मुझे हर जानवर के लिए एक दया का भाव रहता है कि कैसे हम उनसे बिना पूछे उनकी जान ले लेते हैं।
<laughs> अच्छी लगी मुझे कहानी। आपके पोते और पोती खुश रहेंगे जब भी होंगे तो। <laughs> आप कहानी वैसे अच्छी सुनाती हो। बहू सास की कहानी का संदेश नहीं समझती और वहां जाके चिकन खाने चली जाती है। अगले दिन बेटा बहू से कहता है,
तुम्हारा बर्थडे आने वाला है, बोलो क्या चाहिए?
जो मर्जी हो, गिफ्ट मांगे थोड़ी ना जाते हैं।
अच्छा, मैं तुम्हारे लिए एक छोटी सी प्यारी सी बिल्ली लेकर आऊंगा जिसे तुम दिन भर खेला करोगी।
अरे वाह, मुझे जानवरों से बहुत प्यार है। I love animals.
<laughs> अच्छी बात है, तो अब उस बिल्ली का नाम सोच के रखना।
<laughs> I love you, तुम बहुत अच्छे हो, बहुत प्यार है मुझे तुमसे। तभी सास बेटे के सामने आकर खड़ी हो जाती है।
अरे नहीं नहीं, मैं अपने बेटे को कुछ नहीं होने दूंगी। मेरे बेटे को कुछ मत करना बहू, उस तक जाने से पहले तुम्हें मेरा सामना करना पड़ेगा।
अरे आपको क्या हो गया माँ जी?
माँ, क्या हुआ? ऐसा क्यों बोल रही हो? अरे बेटा, अभी इसने बोला ना कि आई लव you, तो बहू जिस चीज से प्यार करती है उसको खा जाती है काट के। आई लव चिकन बोल के मुर्गा खा गई, आई लव मटन बोल के बकरा खा जाती है, और आज तुमको I love बोल दिया है, अब कल तुमको भी <laughs> बना देगी खाने के लिए।
बहू को सास की बात समझ में आ जाती है। आ, आ, समझ गई माँ जी, अब मैं ये नहीं बोलूँगी कि मुझे जानवरों से प्यार है, और अगर बोलूँगी तो उनको खाऊंगी नहीं।